Hello student, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूँ मासिक आकलन 2022-23 माह जुलाई 2022 कक्षा छठवीं विषय संस्कृत का उत्तर इस वीडियो पर बताने वाला हूँ। तो स्टूडेंट, वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पर, तो जाकर डाउनलोड करें। 25 अंक का पूर्णांक रहेगा, 20 अंकों का लिखित प्रश्न होगा, 5 अंकों का प्रयोजना कार्य। सबसे पहले देखते हैं खंड अ का उत्तर, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, प्रश्न क्रमांक पहला, अस्माकं प्रदेशस्य नाम डैश अस्ति, तो इसका होगा अस्माकं प्रदेशस्य नाम छत्तीसगढ़ अस्ति। दूसरा, मनोहरम शब्द का हिंदी अर्थ होता है सौंदर्य, सुंदर, प्राचीन, अर्वाचीन, तो इसका उत्तर होगा मनोहरम का हिंदी अर्थ होता है सुंदर। गौ विश्वस्य डैश अस्ति, तो गौ विश्व की माता है, गौ को विश्व की माता कहा जाता है। उसके बाद अति लघु उत्तरी प्रश्नों का उत्तर देना है, संस्कृत में उत्तर देना है। कृष्ण प्रातः काले कुत्र गच्छति, तो कृष्ण प्रातः काल कहाँ जाता है, तो कृष्ण प्रातः काले उद्यानम प्रति गच्छामि, उद्यान की ओर जाता है। अशोक चक्रम किम द्योत्यति, तो अशोक चक्रम किसको दर्शाता है, गतिशीलताम, तो गतिशीलताम द्योतयति, अशोक चक्रम गतिशीलताम द्योतयति। सारणी को पूरा करना है। प्रथमा विभक्ति मोहना, मोहनाओ, मोहनाह, पहला होगा आपका मोहना, मोहनाओ, मोहना। सेकंड विभक्ति पर होगा मोहन, मोहनाओ, मोहनान, तो ये हो जाएगा इसका उत्तर। तो खाली स्थान पर आएगा मोहनाओ पहले वाले पर, दूसरे पर होगा मोहन। हमारे राष्ट्रध्वज यानी कि तिरंगा का यहाँ पर चित्र बनाना है, 2 अंकों का ये प्रश्न है, तो इस तरह से आप अपना झंडा बना सकते हैं। एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाना है जिसमें आपको 3 स्ट्रिप्स बनाने हैं, 3 खंड बनाएंगे। पहले वाले को केसरिया रंग करेंगे, बीच वाले को सफ़ेद और लास्ट वाले को हरा रंग करना है। इस तरह से अपना राष्ट्रध्वज बना सकते हैं। यहाँ पर दिया गया वद यानी कि बोलना, इसका होगा वदती, लिख का होगा लिखती, हंस का होगा हंसती। इस तरह से क्रिया रूप बनाना था। सुमेलन करना है यहाँ पर गिन कर, पहले वाले है 5 यानी कि पंच बोलेंगे, दूसरे वाले में जो सूरज है वो 2 है यानी कि द्वाव, यहाँ पर जो चांद है वो 3 है यानी कि त्रयः बोलेंगे इसको। अगला देखते हैं गावो विश्वस्य मातरः पाठ का आशय हिंदी भाषा में लिखे 5 पंक्तियों में उत्तर देना है। तो गाय न केवल भारत की बल्कि विश्व की माता है। गौ एक अहिंसक, बुद्धिमती, स्नेहकारिणी पशु है। गाय घास भूसा खाकर तथा धूप और बरसात को सहकर दूध देती है।
गाय का दूध पचने वाला, बुद्धि देने वाला, स्फूर्ति देने वाला होता है। इसके मूत्र का उपयोग औषधि के रूप में किया जाता है। इस तरह से पांच वाक्य लिख सकते हैं। इसके अलावा छात्र अपने आधार पर भी उत्तर दे सकते हैं। या तो इसके अथवा वाले प्रश्नों को करना है। मम नाम डैश अस्ति, अगर तुम्हारा नाम अगर पुल्लिंग है तो वहाँ पर विसर्ग चिन्ह लगाना जरूरी है, अगर स्त्रीलिंग है तो वहाँ पर विसर्ग चिन्ह नहीं लगाएंगे। तो मम नाम विराटः अस्ति, जो भी आपका नाम होगा उसको लिखना है। मम पितु नाम श्री डैश, तो आपका पिता का नाम भी पुल्लिंग होगा तो वहाँ पर विसर्ग चिन्ह लगाना है। मम मातु नाम श्री लता अस्ति, जो भी आपका मम्मी का नाम है यहाँ पर भरना है। पिता का नाम अगर राकेश है तो राकेशः अस्ति हो जाएगा। मम विद्यालयस्य नाम शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालयः अस्ति। अहम डैश कक्षायां पठामि, तुम की मैं कौन सी कक्षा में यहाँ पर पढ़ता हूँ इसके बारे में लिखना है। तो अहम षष्ठी कक्षायां पठामि, यानी कि षष्ठी कक्षा में पढ़ता हूँ, षष्ठम कक्षायां पठामि, तो यहाँ पर छठवीं कक्षा में पढ़ता हूँ। छठवीं को संस्कृत में यहाँ पर उत्तर देना है। तो इस तरह से आपका पूरा कंप्लीट हो जाता है। विद्यालय गतिविधियों पर आधारित प्रयोजना आपको बनाना है। विद्यालय में जो गतिविधि दिए होंगे तो वो मुझे कमेंट बॉक्स पर मैसेज कर देंगे, उसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। Thank you for watching, subscribe the channel, thank you.